22 अगस्त के तीनों शिफ्टों का मैथ क्वेश्चन ये मैंने लिख लिया पेपर में। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ सारे क्वेश्चन जितने भी पूछे गए थे 22 अगस्त को। और माफ़ी चाहूँगा थोड़ा लेट हो गया सारे क्वेश्चन को कलेक्ट करने में, ठीक है, क्योंकि सारे क्वेश्चन को वेरीफाई भी करना होता है। तो चलिए देखते हैं, स्क्रीन पर आते हैं।
तो ये रहा सारा क्वेश्चन। यहाँ पर सारे क्वेश्चन को मैंने स्लाइड में कर लिया है और एक बार मैं सारे क्वेश्चन आपको दिखा देता हूँ। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो मैं अपने Telegram Channel पर दे दूंगा। इससे पहले भी मैंने 17 और 18 अगस्त का जितने भी शिफ्टों में मैथ के क्वेश्चन पूछे गए थे उसका भी पीडीएफ मैंने अपने Telegram Channel पर दिया था और Telegram Channel का जो लिंक होगा वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए, तो एक बार मैं अपने तरफ से सारे क्वेश्चन को आपको दिखा देता हूँ। हालांकि मैंने जिस तरीके से लिखा है उससे आपको सारे क्वेश्चन आप खुद से भी समझ पाओगे जैसे मैंने लिखा है, बट फिर भी एक बार मैं समझा देता हूँ ताकि चीज़ें सभी लोगों को समझ आ जाए, ठीक है। तो चलिए, तो यहाँ पर देखेंगे तो 22 अगस्त का पहला शिफ्ट का क्वेश्चन है, त्रिभुज का क्षेत्रफल आपसे पूछा गया था, ये आपको भुजाएं दे रखा था और अभी एग्जाम में त्रिभुज का क्षेत्रफल काफ़ी क्वेश्चन पूछा जा रहा है, उसके ऊपर भी एक क्वेश्चन पूछा गया था, 2 नंबर का रेशियो दे रखा था, आपको एचसीएफ दे रखा था, आपसे दोनों नंबर पूछा था। एक क्वेश्चन सेलिंग प्राइस देके लॉस परसेंटेज देके आपसे न्यू सेलिंग प्राइस पूछा था 5% के प्रॉफिट पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पर मूलों की प्रकृति बताई यदि द्विघात समीकरण दे दिया गया था, यानी find the nature of root, ये क्वेश्चन को मैंने कवर भी किया था। और अभी तो आपके पेपर में द्विघात समीकरण यानी क्वाड्रेटिक इक्वेशन से क्वेश्चन काफ़ी पूछे जा रहे हैं, एक ही शिफ्ट में तीन तीन क्वेश्चन तक आपके पूछ लिए जा रहे हैं, यानी ये बहुत हॉट टॉपिक है, यहाँ से क्वेश्चन मतलब बनेगा मतलब बनेगा बार बार, ठीक है। चलिए आगे देखेंगे, एक क्वेश्चन आपका एसआई से था जिसमें टाइम आपको दे रखा था, प्रिंसिपल दे रखा था, रेट दे रखा था 4%, एसआई आपसे पूछा था। तो एसआई का क्वेश्चन बहुत सिंपल सिंपल बन रहा है और सीआई का क्वेश्चन किन्हीं किन्हीं शिफ्ट में पूछा जा रहा है, ठीक है। एक क्वेश्चन क्वाड्रिलेटरल पर था जिसमें आपको डायगोनल दे रखा था, विकर्ण दे रखा था, हाइट दे रखा था और आपसे एरिया पूछा था, ठीक है। हो सकता है ये जो मैंने आपको फिगर में बताया ये फिगर ऐसे नहीं दिए होंगे, ये वर्ड में आपको दिया गया होगा, तो ये भी आप लोग देखना, ठीक है। एक क्वेश्चन आपको एक आयत का क्षेत्रफल, रेक्टेंगल का एरिया दे रखा था, लेंथ आपको दे रखा था, ब्रेथ आपसे पूछा था, या फिर आपको ब्रेथ दे दिया गया होगा तो आपसे पेपर में लेंथ पूछा होगा, तो दोनों में से कोई एक जरूर आपसे पूछा गया था, ठीक है। एक क्वेश्चन आपका एज का पूछा गया था, पिता और आयु, पिता की आयु पुत्री की आयु का अगर 3 गुना है, 10 वर्ष बाद पिता का आयु पुत्री की 2 गुना हो जाएगा, तो डॉटर का प्रेजेंट एज पूछा था। एक क्वेश्चन ट्रेन से था जिसमें से एक ट्रेन का लंबाई और दूसरे ट्रेन का लंबाई दे रखा है, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में 10 सेकंड में पार करता है, तो आपसे उसका रिलेटिव स्पीड पूछा था, ठीक है, किलोमीटर प्रति घंटा में। एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था कि किसी त्रिभुज का 2 एंगल आपको बता दिया गया था, 60 डिग्री 80 डिग्री, आपसे उसका तीसरा एंगल पूछा गया था, ठीक।
नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपको भिन्न में बदलना था, यानी इसको सिंपलेस्ट फॉर्म में कन्वर्ट करना था। अब देखो या तो ये पूछा गया था या तो फिर ये पूछा गया था, बट ये मैक्सिमम यही आपसे पूछा गया था पेपर में, और ये भी अभी काफ़ी शिफ्टों में इस तरीके का क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है। नेक्स्ट आपके बात करेंगे, यहाँ पर एक्स का मान पूछा था, ये आपका हो चुका है ना, ये, ये रिपीट हो गया, प्रिंसिपल टाइम रेट देके ऐसा ही पूछा था। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक क्वेश्चन पूछा गया था किसी शहर की आबादी प्रति वर्ष यानी हर अगर हर साल चार परसेंट का रेट से बढ़ रहा है, उस शहर का अगर प्रेजेंट में आबादी यानी प्रेजेंट में जो पॉपुलेशन है ये इतना है, ठीक है, ये वाला वैल्यू था एक पेपर में दिया था, ये पेपर में ये वाला थोड़ा सा बड़ा वैल्यू दिया था। ये अगर प्रेजेंट में अगर पॉपुलेशन इतना है तो दो साल बाद कितना होगा, ये आपसे पेपर में पूछा गया था, ठीक है। और एक चीज़ मैं बताता हूँ, हो सकता है डेटा इधर से उधर हो रहा होगा, बट एग्जाम का जो डेटा था ना वो थोड़ा सा इससे डिफिकल्ट हो सकता है, बट मेरे तरफ से मैंने अपना कोशिश किया है कि जो एग्जाम का डेटा था वही मैं आपको यहाँ पर दिखा भी रहा हूँ, ठीक है। चलिए बात बाकी जैसे कि मैं बोल ही चुका हूँ, आप लोगों को सिर्फ और सिर्फ पेपर का पैटर्न समझ में आना चाहिए कि हाँ कैसे पेपर आ रहा है, बस वही आप लोगों के लिए काफ़ी है, ठीक है। चलिए एक क्वेश्चन आपसे वही वाला था, एरर वाला पूछा गया था, जिसमें 100 स्टूडेंट का एवरेज बता दिया गया था, बाद में पता चलता है कि तिरपन को तिरासी अगर अंकित किया गया था तो करेक्ट एवरेज आपको बताना था। एक क्वेश्चन आपको मीन प्रोपोर्शनल पर पूछा गया था, यानी मध्य अनुपाती पूछा गया था। अब ये दो नंबर का मध्य अनुपाती पूछा गया था। एचसीएफ से क्वेश्चन पूछा गया था, एचसीएफ बताना था, और एचसीएफ से भी क्वेश्चन बहुत पूछा जा रहा है। फिर से देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का क्वेश्चन है, आपको find the quadratic equation using one root, ये वाला यानी एक मूल आपको ये दे दिया गया था और अदर रूट इसका कंजुगेट पेयर, यानी इसी का कंजुगेट पेयर का मिला के आपको एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बनाना था, समझ रहे हो। क्वाड्रेटिक इक्वेशन पर भी क्वेश्चन जैसे मैंने बताया तीन तीन क्वेश्चन एक ही शिफ्ट में पूछ लिए जा रहे हैं। तो फिलहाल अगर बात करेंगे आपको क्वाड्रेटिक इक्वेशन का, तो ये फार्मूला मैंने आपको कई बार बताया, फिर से एक बार हल्का हल्का बता देता हूँ। फार्मूला सिंपल होता है, x square minus sum of root, यानी मूलों का योग, जिसको अगर हम अल्फा बीटा माने तो alpha plus beta x plus alpha into beta, यानी product of root equal to zero. तो बस इसी फार्मूला के मदद से आप कोई भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन बना सकते हो। तो यहाँ पर आप देखो दो मूल जो दे रखा था ना, एक ये दे रखा था और दूसरा जो रूट था मूल उसका कंजुगेट पेयर था, ये ऐसा बोला गया था, ठीक है। चलो एक क्वेश्चन 30 का 40% का 70% का वैल्यू अगर x है तो x का 30% बताओ क्या होगा। नेक्स्ट ये आपको एक फिर से देखो द्विघात समीकरण दे रखा था, आपको इसका एक रूट दे दिया गया था, यानी एक मूल दे गया था, दे दिया गया था, दूसरा मूल आपसे पूछा था, ठीक। नेक्स्ट अगर देखेंगे एक क्वेश्चन आपसे पूछा गया था सिमिलैरिटी के ऊपर भी, या फिर कॉन्ग्रेंट रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछा गया था पेपर में, जिसका पूरे अच्छे से क्लियर नहीं था क्वेश्चन, फिर भी मैं आपको यहाँ पर दिखा दे रहा हूँ कि इससे भी क्वेश्चन आपके बन रहे हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन समद्विबाहु त्रिभुज यानी आइसोसेलेस ट्रायंगल का समान भुजा बता दिया गया था और आधार बता दिया गया था, इसका भी आपको एरिया बताना था, क्लियर। चलिए नेक्स्ट शिफ्ट की ओर आते हैं।
बाईस तारीख सेकेंड शिफ्ट का, यहाँ पर सबसे पहला क्वेश्चन ग्यारह का प्रथम बारह गुनाजों का औसत पूछा था, यानी what is the average of first eleven multiple of twelve. ये प्रीवियस ईयर का एक क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर का बस डेटा अलग था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्यावन से लेकर सौ के बीच, ठीक है, इक्यावन से लेकर सौ के बीच में सबसे बड़ी संख्या और सबसे छोटी संख्या का, सॉरी सबसे बड़ी और सबसे छोटी प्राइम नंबर का, यानी अभाज्य संख्या का आपसे योग पूछा था, सम पूछा था। एक क्वेश्चन पूछा था then to number, दो नंबर का रेशियो दे रखा था और उनका डिफरेंस यानी अंतर भी दे रखा था, आपसे सबसे छोटा नंबर पूछा था। फिर से सेकेंड शिफ्ट में मीन प्रोपोर्शनल आपसे पूछ लिया था पेपर में, वन फोर फोर और सिक्सटीन का मीन प्रोपोर्शनल। नेक्स्ट फिर से आपका एसआई पर क्वेश्चन था जिसमें प्रिंसिपल दे रखा था, समय दे रखा था, सिंपल इंटरेस्ट साठ दे रखा था, आपसे रेट पूछा गया था। फिर से क्वेश्चन देखो सेकंड शिफ्ट में ये क्वाड्रेटिक इक्वेशन दे रखा था, आपसे मूलों की प्रकृति पूछा था या समथिंग पूछा था, इसका सॉल्यूशन केवल बताओ यानी रूट में कि क्या होगा, बात समझ रहे हो। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, एक क्वेश्चन टाइम एंड वर्क से था जिसमें इक्यावन मैन किसी काम को अगर बारह दिन में कर सकते हैं, ठीक है, जब वो चार दिन के बाद छः आदमी को जोड़ते हैं उस काम में तो रिमेनिंग वर्क को कितने समय लगेगा काम करने में, वही आपसे पूछा गया था समथिंग। एक क्वेश्चन था कि तीन साड़ी को परचेस, तीन साड़ी परचेस में दो साड़ी अगर फ्री मिल रहा है तो डिस्काउंट बताओ। फिर से आपका देखो क्वाड्रेटिक इक्वेशन का है, तो मूलों का गुणनखंड पूछा था, यानी find the product of root, sum of root, यही सब क्वेश्चन अभी बहुत बन रहा है सब शिफ्टों में, जैसे अभी मैंने आपको बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन था एक दो डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर, ठीक है, दो डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर को डबल करने पर और तीन डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर को ट्रिपल करने पर उसका सम क्या होगा, यही आपसे पूछा गया था। यानी दो डिजिट का प्राइम नंबर और तीन डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर दोनों का सम करके आपको बताना था। सॉरी फिर से बोल रहा हूँ, दो डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर का डबल और तीन डिजिट का सबसे बड़ा प्राइम नंबर का ट्रिपल का सम पूछा था, ठीक है, एग्जैक्ट हूबहू यही क्वेश्चन पूछा था पेपर में। चलिए एक क्वेश्चन आपसे यहाँ पर देखो, ये, आ, ये यहाँ पर क्या, क्या बोला गया था, किसी आंकड़े का चार का मान, चर का मान आपको दे रखा था, कितना सिग्मा एक्स दे रखा था, फ्रीक्वेंसी भी दे रखा था, उसका समेशन ऑफ एफ भी दे रखा था, आपसे सीधा सीधा पूछा था उसका मीन बताओ क्या होगा, तो डायरेक्ट डायरेक्ट आपको ऑप्शन में दिख जाता समेशन ऑफ एफ एक्स, ठीक है, F X divided by total number of frequency यानी एफ, तो ये डायरेक्ट इसका मीन हो जाता, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखेंगे, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट अगर बात करेंगे बारह नंबर क्वेश्चन, देखो ये आपका मेंसुरेशन से था, ये सेम शिफ्ट में आपका सिलेंडर देकर सिलेंडर का हाइट गिवन था, देखो सिलेंडर का हाइट गिवन था, वॉल्यूम भी गिवन था, आपको टोटल सरफेस एरिया निकालना था, यानी संपूर्ण पृष्ठ क्षेत्रफल निकालना था। एक सेम शिफ्ट में फिर से आपको एक बार हाइट गिवन था, वॉल्यूम गिवन था, आपको अब की बार डायमीटर बताना था, व्यास बताना था, ठीक है। तो डेटा इनकम्प्लीट है बट क्वेश्चन समझ आपको आ गया होगा।
नेक्स्ट की बात करेंगे, किसी राइट एंगल ट्रायंगल का कर्ण यानी हाइपोटेनियस उसकी एक साइड से चार सेंटीमीटर बड़ा है तो दूसरे साइड से आठ सेंटीमीटर बड़ा था, तो आपको एरिया पूछ लिया था फिर से। नेक्स्ट शिफ्ट में बात करेंगे, फिर से देखो पंद्रह नंबर क्वेश्चन, यहाँ पर आपको इसको कन्वर्ट करना था सिंपलेस्ट फॉर्म में। नेक्स्ट सेलिंग प्राइस दे रखा था, इसका प्रॉफिट इस पर अगर दस परसेंट हो रहा है तो आपको सीपी पूछा गया था। नेक्स्ट, अच्छा ये भी क्वेश्चन रिपीट हो चुका है, दो साड़ी वाला ऑफर वाला, ठीक है। एक क्वेश्चन अलजेब्रा से था, यहाँ पर x plus one by x given था, आपसे इतना का मान पूछा था। क्लियर है। ये हो गया सेकंड शिफ्ट का क्वेश्चन सब जो पूरे पूछे गए थे एग्जैक्ट। यहाँ पर थर्ड शिफ्ट की बात करेंगे तो जैसे कि मैं आपको बताता हूँ कि थर्ड शिफ्ट में क्या होता है, लास्ट लास्ट में जब एग्जाम होता है तो सारे लोग एग्जाम देने के बाद डायरेक्ट से अपना ट्रेन या फिर गाड़ी पकड़ के घर जाने की ओर जाते हैं, जिसमें काफ़ी लोग से बात नहीं हो पाती अच्छे तरीके से। बात बाकी मैं अपने तरफ से तो क्वेश्चन पूरा कोशिश करता हूँ कि आप लोगों को दिखाऊँ कि कैसे क्वेश्चन पूछे गए थे। जैसे कि आप देख सकते हो थर्ड शिफ्ट का क्वेश्चन पूरा मैं आपको हल्का हल्का बता देता हूँ। जैसे कि टाइम एंड वर्क में इफिशियंसी पर क्वेश्चन था, ठीक है। टाइम एंड वर्क का ए बी से पच्चीस परसेंट अगर ज़्यादा इफिशियंसी है तो दोनों मिलकर अगर आठ दिन में काम करेगा तो आपसे पूछा था ए का कितने दिन में करेगा अकेला काम। एक क्वेश्चन था पाइप एंड किस्टन था, जिसमें पाइप ए और पाइप बी का क्षमता दे दिया गया था। समथिंग ऐसा था कि तीस मिनट पहले बी को बंद कर दिया जा रहा है तो आपसे शायद टोटल टाइम पूछा गया था, ठीक है। एक क्वेश्चन आपसे ये पूछा गया था, प्रिंसिपल ये दे रखा था, टाइम आपको ये दे रखा था, रेट आपको दस परसेंट दे रखा था, आपसे बोला था कि तीन साल बाद अमाउंट कितना हो जाएगा। एक क्वेश्चन था एक सौ बीस डिग्री दे दिया था, आपसे उसका अल्टरनेट एंगल पूछा था, ठीक है, अल्टरनेट एंगल पूछा था। अब ये जो चीज़ था ना, ये शायद पैरेललोग्राम था, ठीक है। नेक्स्ट एक क्वेश्चन आपको यहाँ पर फिर से देखो, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर, जैसे कि एलसीएम एचसीएफ वाला फार्मूला पर जो क्वेश्चन होता है कि किसी भी दो नंबर का प्रोडक्ट उन्हीं दो नंबर का एलसीएम इंटू एचसीएफ के बराबर होता है ना, तो बस इस पे क्वेश्चन था, किसी दो नंबर का प्रोडक्ट दे रखा था, एचसीएफ भी गिवन था, आपसे एलसीएम पूछा गया था। फिर से एक क्वेश्चन सेम शिफ्ट में दो रूट आपको गिवन दे था और आपको इक्वेशन बनाना था, ठीक है। पूरा हूबहू जैसे मैं बता रहा हूँ, डेटा नहीं है बट ऐसे ही पूछे गए थे, ठीक है। ये छः नंबर यहाँ हो गया, यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चन लिखा है। सात नंबर क्वेश्चन की बात करेंगे तो ये आपको दे रखा था, आपको x का मान बताना था। एक क्वेश्चन ट्रिग्नोमेट्री से इस वाले शिफ्ट में अगर बात करेंगे तो ये आपको ऐसे दे रखा था, आ, ये ट्रिग्नोमेट्री आपको समथिंग कुछ ऐसा था, ये क्वेश्चन पूरा कंप्लीट नहीं है, one by ten square plus sec square something ऐसी तरीके से था, बट ये पूरा कंप्लीटेड नहीं है, तो ये एक टाइप का ऐसा क्वेश्चन पूछा गया था। फिर एक एवरेज स्पीड पर क्वेश्चन था जो नॉर्मल था, दो स्पीड आपको दे दिया गया था, डायरेक्ट आपको फॉर्मूला लगा के फिर एवरेज स्पीड बताना था। एक क्वेश्चन पार्टनरशिप का था, पार्टनरशिप का भी सिंपल क्वेश्चन था, तीन लोगों का पार्टनरशिप हो रहा था, ए बी सी, ये दस हज़ार, ये बीस हज़ार, ये सी आपका समथिंग तीस हज़ार था, ये चार महीने के लिए, ये पाँच महीने के लिए, ये छः महीने के लिए, टोटल एनुअल का आपको प्रॉफिट दे रखा था और पूछा था ए का बताओ प्रॉफिट कितना होगा। क्लियर है सभी को क्वेश्चन।
एक क्वेश्चन आपका स्टैटिस्टिक्स से मीडियन आपको दे रखा था। देखो मीडियन आपको दे रखा था, ये आपका जो था ना, ये ग्रुप डेटा का क्वेश्चन था, मीडियन आपको दे रखा था और आपको क्लासेस भी दे रखा था, जैसे जीरो से दस, दस से बीस और बीस से तीस, ठीक है। आपको फ्रीक्वेंसी भी गिवन था। अब इसी फ्रीक्वेंसी में किसी का एक्स मान था, ठीक है, कोई फ्रीक्वेंसी एक्स था और आपसे उसी का मान पूछा था, यानी फाइंड एक्स। समझ गए क्वेश्चन कैसा था? तो एक क्वेश्चन आपका ये भी पूछा गया था। तो ये कुल मिलाकर मैंने अभी जो आपको दिखाया करीब करीब बावन तिरपन क्वेश्चन प्लस मैंने आपको दिखाया। और चूंकि मैं आपको यही बताना चाहता हूँ कि देखो क्वेश्चन का जो पैटर्न अगर बात करें मैथ में, तो मैथ में तो अभी जितने भी क्वेश्चन मैं आपको दिखा रहा हूँ वो ऑलमोस्ट सेम टाइप के हैं। बट अभी मैं ये बोलना चाहता हूँ कि जो क्वेश्चन आपके नहीं निकल पाते हैं अच्छे टाइप के क्वेश्चन, आप ऐसा मत सोचना कि क्वेश्चन पूरा यही आ रहा है, उसमें से दो चार क्वेश्चन ऐसे होते हैं जो बाहर नहीं निकल पाता है। तो इसलिए बोलता हूँ कि आपको उन्हीं दो चार क्वेश्चन के अच्छे से और प्रैक्टिस करना है। ऐसा मत सोचना कि ये सारे क्वेश्चन तो आपको आता है तो अब आपको मैथ की प्रैक्टिस करने की जरूरत नहीं है। मैथ आपको प्रैक्टिस टिल एग्जाम तक करते रहना है, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करता हूँ ये सभी बातें आप मेरे समझ पाए होंगे। तो फिलहाल आप इसमें वीडियो को वाइंड अप करते हैं, मिलते हैं फ्रेंड किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।